तो मैं कड़ाई में रिफाइन आयल गरम कर चुका हूँ तू टेबिल स्पून मैंने यहां पर रिफाइन आयल यूस किया है अब मैं इसमें दूंगा तेज पत्ता और लॉंग इसको देने के बाद फ्लेम आप हाई कर दिजिये इसको अच्छी तरह से मिस्ट केजिए ए फ्राइ किजिये इसको ओ के फ्रैंड्स इसको अच्छी तरह से फ्राइ केजिए अनु टेबिल स्पून मैंने यहां पर ओई उसकिया है रिफाइन ऑयल अब मैं दूगा इसमें जो है कटा हुआ प्याज शोटा-चोटा कटा हुआ प्याज बारिक कीसा कटा हुआ प्याज मैंने चॉक कर लिया है प्याज को बड़े ही आराम से जैसा कि आप देख सकते हैं कि में में इसे पकाएं पियाज जबतक गोल्डन ब्राउन आ हो जाए तब तक आपको इसे पकाना है अब अबस आपको इसको गोल्डन ब्राउन करना है अच्पी तरह से प्याज को पकाएं बहुत ही बारिकी से कटा हुआ प्यास है यह आप देख सकते हैं लेम को मिरियम कर दे चलिए मैं बनाने जा रहा हूँ चिकन भरता चिकन मेनिया में आप लोगों को मैंने बहुत दिनों से चिकन मेनिया का कोई डिस नहीं दिया है मैंगो मेनिया सुरू किया था मैं मैंगो मेनिया का डिस आपको रोजाना देते जा रहा हूँ मगर चिकन मेनिया को मैंने बुला था मैं चिकन मेनिया आपको दुंगा एक-एक करके टीट मैं चिकन मेनिया का भी रख रहा हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं इसे आप गोल्डन ब्राउन होने तक पकाते रहिए ठीके फ्रेंस, मेरे गोल्डन ब्राउन हो चुके है प्यास अब मैं इस में दूंगा सुन लिया था नॉर्मल साइज का मीडियाम सोटा से थोड़ा बड़ा मीडियाम साइज ही पकड़ दीजिए मीडियाम लेम में आप इसको पकाईए आप इसके आप देख सकते हैं ओके फ्रेंड्स इसको थोड़ी दिर कटने दीजिए थोड़ा देख पक जाएगा उसके बाद हम और इंग्रीडियन्स यूज़ करेंगे हम बना रहे है चिकन भर्ता आप लोगों का फेवरेट हमारा फेवरेट चिकन का न्यू डियस बन चूटा है अब मैं इसमें दूँगा टोमेटो प्यूरी तोमेटो प्यूरी स्वे अगर नहीं बनाना जानते हैं तो मैं एक वीडियो में आपको इखा दूंगा टोमेटो प्यूरी कैसे बनाते हैं तो अब बारी है शाल्च देने के मैंने जो साले यूज किया आप देख सकते है मैंने 2 तेबल स्पून है हल्दी 2 तेबल स्पून ही नाद मीच पाउडर, जीरा पाउडर यूज किया और उने यहां पर यूज किया है वह स्वादनुसा नमक इसे अची तरह से मिला ले लानमेच पॉडर में यहाँ पर इसे अची तरह से मिलाए पहले मिला लेने के बाद आपको जो काम करना है इसालो को अची तरह से ला लीजिए अब बारी है चीकन देने का अब बारी है चीकन देने का अब मैंने चीकन को पहले ही बॉइल कर लिया है और चोटे-चोटे पीसेस में इसे डिवाइड कर लिया है ज़िए के अब देख सकते है इसे चोटे-चोटे पीसेस में डिवाइड के लिए मैंने बॉनलेस चीकन लिया अब इसको अच्छी तरह से मिलाएए अच्छी तरह से मिलाएए अच्छी तरह से इसको मिलाएए हमारा चिकन भत्ता रेडी हो रहा है त्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं को बौनदेश चिकन को पहले बॉयल कर लिया था तक बॉयल कर लिया था करने के बाद यह प्रोटेंचें आया है अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी आड करूंगा ज्यादा मत कीजिये थोड़ा साइड कीजिये पानी आड़ कीजिए थोड़ा और पानी लगेगा इसमें अब क्वांटिटी देख लीजिए अब इसको आपको मीडियम हीट में पकाना है फर्स्ट आपको मीडियम हीट में चिकन बॉयल कर लिया तो इसलिए आपको ज्यादा बॉयल करने के लिए इसे जरूत नहीं है अब मिसाले जैसे अच्छी तरह से मिक्स हो जाए वैसे करने से हो जाएगा इसको मेडियम फ्लेम में कर दीजिए लो फ्लेम से थोड़ा ज्यादा करने के बाद हम लीड लगा देते हैं चिकन अच्छी तरह से बॉयल हो जाएगा ओके ओके फ्रेंड्स आप नेक्स्ट इंग्रीडियंट मेरे पांच मिनिट हो चुके हैं 5-6 मिनिट अब जो नेक्स्ट इंग्रीडियंट है वो है एक मैंने एक एक पहले से लिया हुआ है इसलिए मैं एक एक दूंगा इसलिए बीट कर लिया था मैंने और दो एक दे सकता है मगर एक एक देने से 500 गाम चिकन में हो जाएगा अब इसको अच्छी तरह से मिलाए अच्छे तरह से मिलाना है आपको हमारा चिकन भत्ता अल्मोस्ट रेडी है मेडियाम फ्लेम में कर दीजिए फ्लेम को थोड़ा तेज कर दीजिए वरे चिकन भत्ता सूख जाए कि यह सुखा हुआ है अच्छा लगता है अब मैं जो दूंगा वो है गरम मसाला गरम मसाला मैंने फ्रेस पीस लिया है मैं उसे यूस करूंगा क्योंकि मुझे फ्रेस पीसना है अच्छा लगता है अब साई गरम मसाला भी यूस कर सकते हैं मकर फ्रेस पीसा हुआ गरम मसाला का मजाए कुछ अलगता है इसका जो सेंट होगा वही लाजवाब होगा इसमें आप फ्रेस क्रीम यूज कर सकते हैं अंत में मैं फ्रेस क्रीम नहीं यूज कर रहा हूं मुझे फ्रेस क्रीम पसंद नहीं के लिए आप फ्रेस क्रीम यूज करी सकते हैं इसमें और टेस्ट आ जाएगा इसे अची तरह से सुखाले दूस्तो लेम को तेज कर ले इसे अची तरह से सुखाले आप लीट को बंद करके रख सकते हैं दो मिनिट कर दो कोई दिकत में तो फ्रेंड्स मेरे चिकन वर्ता रेडी है तो इस वीडियो को अगर आपने पसंद किया है तो लाइक करना ना भूलिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए ट्वीटर में फेस्बूक में वाटसब में मेसेंजर में और सब के साथ इसे सेयर कीजिए तो थैंक्यू फ्रेंड्स इसे देखने के लिए झाल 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 झाल